KrishnaSneh Kitchen Hindi में मैं स्नेहा आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज हम बनाएंगे महाराष्ट्र स्टाइल सेंगदाना डाल के मेथी की सब्ज़ी। आप देख सकते हो ये सब्ज़ी कितनी अच्छी बनी है। ये सब्ज़ी महाराष्ट्र में बहुत फेमस है। तो चलो बनाते हैं। मेथी की सब्जी बनाने के लिए मैंने एक बंच मेथी साफ करके साफ पानी से धोकर ली है। आप देख सकते हो इस तरह मेथी साफ करके मैंने ली है। आप चाहो तो इसे कट कर कर भी ले सकते हो। अब हम एक मिक्सी का जार लेते हैं। मिक्सी के जार में हम डालेंगे सात आठ हरी मिर्च, दस बारह कलियां लहसुन की, एक छोटा चम्मच नमक और एक छोटा चम्मच जीरा डाल देंगे और इसे मिक्सी में हम दरदरा पीस लेंगे। अब गैस पर कढ़ाई गरम करने रख ली है। इसमें डालेंगे हम डेढ़ चम्मच तेल। तेल गरम होने के बाद मिक्सी में दरदरा पिसा हुआ मसाला हम इसमें डाल देते हैं और मसाले को तेल में अच्छे से भून लेते हैं। इस तरह मसाला अच्छे से भून चुका है। अब हम इसमें डालेंगे मेथी। आप देख सकते हो कढ़ाई भर के मेथी है। ये दिखने में तो बहुत दिखती है लेकिन पकने के बाद बहुत कम हो जाती है। अभी तो कढ़ाई भर गई है, बाद में बहुत कम हो जाएगी। अब हमें इसे पकाना है अच्छे से। इसमें हम थोड़ा भी पानी नहीं डालेंगे। मेथी के सब्जी में जो पानी होता है उससे ही ये मेथी पकेगी। अब देख सकते हो मेथी पानी छोड़ने लगी है और सब्जी कितनी कम हो गई है। हम इसी पानी में इसे पकने देंगे। ये सब्जी बनकर बहुत जल्दी रेडी हो जाती है। ये सब्जी बनाने के लिए पाँच छः मिनट काफ़ी हो जाते हैं।
हम सब्जी को चेक करेंगे पकी है कि नहीं। इस तरह सब्जी हमारी पक चुकी है। अब हम इसमें डालेंगे मूंगफली का दरदरा पिसा हुआ कूट। हम इसमें तीन चम्मच कूट डाल देते हैं। मूंगफली दाने का कूट आप आपके पसंद के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हो। अब इसे हम सब्जी में अच्छे से मिलाएंगे। इसे हमने सब्जी में अच्छे से मिलाया है और सब्जी के अंदर का पानी ख़त्म होने तक हम इसे पकाएंगे। आप देख सकते हो सब्जी के अंदर का पानी ख़त्म हो चुका है, सब्जी हमारी रेडी है। आप मेथी की सब्जी इस तरह ज़रूर बनाकर देखना, पसंद आए तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। हम इसे एक डिश में निकाल लेते हैं, खाने के लिए रेडी है महाराष्ट्रियन मेथी। आज हम बनाएंगे कद्दू की सब्जी। आप देख सकते हो कितनी सुंदर सब्जी बनी है। कद्दू की सब्जी हम पाँच मिनट में बनाएंगे और ये बहुत ही चटपटी स्वादिष्ट बनती है। आप इस तरीके से ज़रूर बनाकर देखना। तो चलो बनाते हैं। कद्दू की सब्जी बनाने के लिए मैंने कद्दू कट करके लिया है। इस तरह हमें कद्दू का छिलका निकाल देना है। इस तरह मैंने कद्दू का छिलका निकाल कर लिया है और कद्दू को करेंगे कट। आप आपके हिसाब से कट कर सकते हो। इस तरह मैंने कद्दू कट करके लिया है। गैस पर कढ़ाई चढ़ाते हैं। कढ़ाई गर्म होने के बाद कढ़ाई में डालेंगे एक चम्मच तेल। तेल गर्म होने के बाद इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच राई और एक छोटा चम्मच जीरा और एक पिंच डालेंगे हींग। राई, जीरा और हींग को अच्छे से तड़कने देंगे। एक चम्मच लहसुन का पेस्ट डाला है, थोड़े से करी पत्ते डाले हैं और इसे तेल में अच्छे से भूनेंगे। टेस्ट के अकॉर्डिंग डाला है आधा चम्मच नमक और कटा हुआ कद्दू हम इसमें डाल देंगे और कद्दू को भी हम तेल में अच्छे से भूनेंगे। कद्दू में हमें पानी नहीं डालना है, कद्दू अपने ही पानी से पकेगा। इस पर ढक्कन रखना है। गैस को मीडियम फ्लेम पर रखकर इसे हम तीन मिनट पकाते हैं। तीन मिनट हो चुके हैं, हम इसको हिला कर लेते हैं इस तरह।
आप देख सकते हो कद्दू हमारा पकने लगा है। तीन मिनट में ही कद्दू पकने लगा है। हम इसके ऊपर फिर से ढक्कन लगाकर इसे दो मिनट और पकाएंगे। दो मिनट हो चुके हैं। अब फिर से हम इसे हिलाएंगे और पाँच मिनट में हमारा कद्दू अच्छे से पक चुका है। आप देख सकते हो इस तरह। अब हम इसके ऊपर डालेंगे मसाले। इसमें ज़्यादा मसाले नहीं लगते, बेसिक मसाले डाल देना है। मैंने आधा चम्मच गरम मसाला डाला है, एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर डाली है, पाव चम्मच हम इसमें हल्दी डालेंगे और मसालों को भी हम अच्छे से इसके साथ भून लेते हैं। आप देख सकते हो सब्जी हमारी तैयार है। आप ऐसे भी सब्जी खा सकते हो। अगर आपको मूंगफली दाने का कूट इसमें पसंद हो तो आप डाल सकते हो। मैंने यहाँ एक चम्मच दरदरा पिसा हुआ मूंगफली दाने का कूट डाला है और इसे भी अच्छे से इसमें भूनेंगे इस तरह और इसे ढककर एक मिनट पकाएंगे। एक मिनट हो चुका है। आप देख सकते हो सब्जी हमारी तैयार हो गई है। हम इसे एक डिश में निकाल लेते हैं। आप देख सकते हो कितनी सुंदर सब्जी बनी है। इस तरीके से आप एक बार ज़रूर बनाकर देखना, बहुत ही चटपटी स्वादिष्ट सब्जी बन जाती है। आपको पसंद आए तो कमेंट करके हमें ज़रूर बताना। ये टिफ़िन के लिए बहुत जल्दी बनने वाली सब्जी है और कद्दू में कैल्शियम होता है, सेंगदाना में प्रोटीन होता है, तो ये बहुत हेल्दी रेसिपी है। आज हम बनाएंगे सिंपल भिंडी। सिंपल, स्वादिष्ट और झटपट बनने वाली। ये बिल्कुल पाँच मिनट में ही रेडी हो जाती है। आप देख सकते हो कितनी सुंदर बनी है। तो चलो बनाते हैं। सिंपल भिंडी बनाने के लिए भिंडी को मैंने साफ पानी से धोकर लिया है। हम भिंडी को इस तरह कट कर लेते हैं। आप देख सकते हो सारी भिंडी हमने कट कर ली है छोटे छोटे टुकड़ों में। अब गैस पर हम कढ़ाई चढ़ाते हैं। कढ़ाई गर्म होने के बाद उसमें डाल देते हैं एक चम्मच तेल। तेल गर्म होने के बाद हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच राई, एक छोटा चम्मच जीरा, और एक पिंच हींग डाल देते हैं और इसे अच्छे से तड़कने देंगे। उसमें डालेंगे कटी हुई पाँच छः हरी मिर्च, उसे भी तेल में भून लेते हैं। कुछ करी पत्ते डाल देते हैं, उसे तेल में अच्छे से तड़कने देते हैं। और एक चम्मच मैंने लहसुन का पेस्ट डाला है, लहसुन को भी हम तेल में भून लेते हैं। स्वादानुसार इसमें डालेंगे हम आधा चम्मच नमक और कट की हुई भिंडी हम इसमें डाल देते हैं और भिंडी को भी तेल में भून लेते हैं। भिंडी हमारी भून कर रेडी हो गई है। गैस की फ्लेम हम मीडियम रखेंगे और इसे ढककर हम तीन मिनट पकाएंगे। तीन मिनट हो चुके हैं। अब हम भिंडी को हम चेक करते हैं ताकि हमारी भिंडी कढ़ाई के नीचे ना लगे। भिंडी को हमें अच्छे से हिलाकर लेना है और दो मिनट हम इसे फिर से ढककर पकाएंगे। दो मिनट के बाद ढक्कन निकाल लेते हैं। आप देख सकते हो भिंडी हमारी पकने लगी है। अब हम इसके ऊपर ढक्कन नहीं रखेंगे, इसे ऐसे ही दो तीन मिनट पकने देंगे ताकि हमारी भिंडी चिपचिपी ना हो। आप देख सकते हो भिंडी बिल्कुल भी चिपचिपी नहीं बनी। ये रेसिपी पाँच मिनट में रेडी हो जाती है। अब हम इसके ऊपर डालेंगे कटा हुआ धनिया और इसे एक डिश में निकाल लेते हैं। खाने के लिए तैयार है हमारी भिंडी। आपको ये रेसिपी पसंद आए तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। आज हम बनाएंगे पाँच मिनट में बनने वाली शिमला मिर्च की चटपटी और स्वादिष्ट सब्जी। आप देख सकते हो ये सब्जी कितनी सुंदर बनी है। ये खाने में भी बहुत स्वादिष्ट होती है और टिफिन के लिए भी आप इसे झटपट पाँच मिनट में बना सकते हो। तो चलो बनाते हैं। शिमला मिर्च की सब्जी बनाने के लिए मैंने गैस पर कढ़ाई चढ़ाकर उसमें डेढ़ चम्मच तेल गरम करके लिया है। इसमें डालेंगे हम आधा चम्मच राई, आधा चम्मच जीरा और एक पिंच हम हींग डाल देते हैं। उसे अच्छे से तड़कने देंगे। इसमें डालेंगे पाँच छः कली कटा हुआ लहसुन, उसे भी अच्छे से तड़कने देंगे और थोड़े से करी पत्ते डाल देते हैं।
और दो कट किए हुए प्याज हम इसमें डाल देते हैं। प्याज को हमने बारीक कट किया है इस तरह और इन्हें अच्छे से तेल में भून लेते हैं। हमें बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है। और तीन कट की हुई शिमला मैंने ली है। आप देख सकते हो शिमला को मैंने बारीक कट किया है और इसे भी तेल में भून लेते हैं। इसमें हम आधा कटा हुआ टमाटर डाल देते हैं। आपको पसंद हो तो डाल देना, अगर नहीं डाला तो भी चलेगा। इसे भी अच्छे से मिला लेते हैं और स्वाद के अनुसार इसमें एक छोटा चम्मच मैंने नमक डाला है। नमक को भी हम सब्जी में अच्छे से मिला लेते हैं इस तरह। गैस की फ्लेम हमें मीडियम रखनी है और इस पर ढक्कन रख के इसे तीन मिनट मीडियम फ्लेम पे पकने देना है। तीन मिनट हो चुके हैं, ढक्कन निकाल देते हैं और शिमला मिर्च को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं इस तरह। अब हम देखते हैं शिमला मिर्च हमारी पकी है कि नहीं। हमारी शिमला मिर्च अच्छे से पक चुकी है। इस पर डाल देते हैं अब मसाले। आधा चम्मच मैंने गरम मसाला डाला है, एक चम्मच डाल देते हैं लाल मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच डालेंगे धनिया पाउडर और पाव चम्मच हम डालेंगे हल्दी पाउडर, दो चम्मच हम इसमें डालेंगे कांदा लहसुन मसाला और मसालों को हम अच्छे से भून लेंगे। मसाले अच्छे से भूनने के बाद हम इसमें डालेंगे दो चम्मच मूंगफली दाने का कूट। ये दरदरा पिसा हुआ कूट है, आपको अच्छा लगता हो तो आप डालिए, नहीं डाला तो भी चलेगा, फिर भी सब्जी बहुत अच्छी बनेगी। और इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अच्छे से मिक्स होने के बाद हम इस पर ढक्कन रख के इसे एक मिनट पकाते हैं ताकि मूंगफली दाने का कूट का फ्लेवर सब्जी में अच्छे से उतर जाए। एक मिनट हो चुका है, अब हम ढक्कन निकाल देते हैं। सब्जी हमारी रेडी है। ये सब्जी बहुत ही स्वादिष्ट टेस्टी बनती है। आप इस तरह ज़रूर बना कर देखना। आपको पसंद आए तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताना।
सब्जी को हम एक डिश में निकाल लेते हैं। आप देख सकते हो शिमला मिर्च की चटपटी सब्जी हमारी पाँच मिनट में तैयार है। आज हम बनाएंगे गवार फली की बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी। ये सब्जी बहुत ही झटपट बन जाती है। आप इसे बच्चों के टिफ़िन के लिए भी बना सकती हो। बच्चों को भी इस तरह से सब्जी बनेगी तो बहुत पसंद आएगी। आप देख सकते हो कितनी सुंदर सब्जी बनी है। तो चलो बनाते हैं। गवार फली की सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने गवार फली को साफ पानी से धोकर इस तरह कट करके लिया है। आप देख सकते हो मैंने आगे का और पीछे का थोड़ा थोड़ा टुकड़ा कट करके लिया है और इसे हाथों से इस तरह कट करके लिया है। आप चाहे तो चाकू से कट करके भी ले सकती हो। गवार फली की सब्जी बनाने के लिए गैस पर कढ़ाई चढ़ाकर उसमें डेढ़ चम्मच तेल डाल के लिया है। तेल को हम अच्छे से गर्म होने देते हैं और उसमें डाल देते हैं एक छोटा चम्मच राई, एक छोटा चम्मच जीरा और एक पिंच हींग डाल देते हैं। इसे अच्छे से तड़कने देते हैं और पाँच छः कली कटा हुआ लहसुन हम इसमें डाल देते हैं। कुछ करी पत्ते के पत्ते डाल देते हैं और तेल में अच्छे से भून लेते हैं इस तरह। और कटी हुई गवार फली हम इसमें डाल देते हैं और तेल में गवार फली को अच्छे से हम भून लेते हैं। इसमें हम डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग एक छोटा चम्मच नमक। नमक को भी हम गवार फली में अच्छे से मिक्स करेंगे और गवार फली के ऊपर ढक्कन रखकर गैस की फ्लेम मीडियम कर देंगे और इसे चार मिनट हम पकने देंगे। चार मिनट हो चुके हैं। गवार फली को हम हिला कर लेते हैं ताकि कढ़ाई के नीचे चिपके ना। और फिर से दो मिनट ढक्कन रखकर इसे पकाते हैं। आप देख सकते हो गवार फली हमारे अच्छे से पकने लगी है। इसके ऊपर डाल देते हैं आधा चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर दो छोटे चम्मच कांदा लहसुन मसाला डाल देते हैं। एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर डाल देते हैं और पाव चम्मच हम इसमें हल्दी डाल देते हैं और मसालों को अच्छे से गवार फली के साथ हम भून लेंगे। इस तरह मसाले को भी हम पकने देते हैं। आपको पसंद हो तो इसमें आप दो चम्मच मूंगफली का दरदरा पिसा हुआ कूट डाल सकते हो। अगर नहीं पसंद है तो स्किप किया तो भी चलेगा। वैसे भी गवार फली की सब्जी अच्छी बनती है, लेकिन हमें पसंद है इसलिए हमने डाल दिया है। और इसे भी तेल में अच्छे से भून लेते हैं। अच्छे से भूनने के बाद हम इसमें डालेंगे तीन चम्मच पानी। पानी ज़्यादा नहीं डालना है। मूंगफली के दाने का फ्लेवर गवारी की सब्जी में अच्छे से आए इसीलिए हमने पानी डाला है। और इसे ढककर हम एक मिनट पकाएंगे ताकि मूंगफली दाने का फ्लेवर सब्जी में अच्छे से उतर जाए। एक मिनट हो चुका है। आप देख सकते हो सब्जी के अंदर का पानी ख़त्म हो चुका है। हमारी सब्जी अच्छे से पक चुकी है। सब्जी को हम एक डिश में निकाल लेते हैं। आपको ये रेसिपी कैसे लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। इस तरह से एक बार ग्वार फली की सब्जी ज़रूर बनाकर देखना। इतनी सुंदर सब्जी बनी है। ये सब्जी हमने कुंदरू आलू प्याज से बनाई है। बिल्कुल शादी में मिलती है वैसी सब्जी हमने बनाई है। उसके लिए हमने गैस पर कढ़ाई गरम करके ली है। उसमें डेढ़ चम्मच तेल डाल देते हैं और तेल को अच्छे से गरम होने देंगे। तेल अच्छे से गरम होने के बाद हम इसमें आधा चम्मच राई डाल देते हैं और आधा चम्मच जीरा डाल देते हैं। राई जीरे को अच्छे से तड़कने देंगे। इसमें डालेंगे एक पिंच हींग और पाँच छः कलियां मैंने लहसुन की कट करके ली है, इस तरह इसे भी डाल देते हैं और तेल में इसे भून लेते हैं। दो हरी मिर्च मैंने लंबी लंबी काट कर ली है, इसे भी डाल देते हैं। ये मैंने फ्लेवर के लिए डाली है। एक आलू मैंने छिलका निकाल कर लंबा लंबा कट करके लिया है, इस तरह उसे भी डाल देते हैं और आलू को तेल में भून लेते हैं। इसमें हम डालेंगे कुछ करी पत्ते के पत्ते, उन्हें भी तेल में भून लेते हैं। आलू को हमें हल्की सी गोल्डन कोटिंग आने तक भूनना है, इससे आलू का स्वाद बहुत बढ़ेगा।
अब इसमें डाल देते हैं एक कटा हुआ प्याज। प्याज को भी हमने लंबा लंबा काटा है, आप देख सकते हो। प्याज को भी हमें पिंक होने तक भूनना है। प्याज हमारा अच्छे से पिंक हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे पाव किलो कट किए हुए कुंदरू। इन्हें हम तेल पर ही अच्छे से भूनेंगे। इसमें हमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है। ये सब्जी खुद के पानी से ही पकेगी। अच्छे से भूनने के बाद हम इसमें डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग एक चम्मच नमक। नमक को भी हम सब्जी में अच्छे से मिला लेते हैं और गैस की फ्लेम को हम धीमा कर देते हैं और इसके ऊपर ढक्कन रख के इसे हम पाँच मिनट पकाते हैं। धीमी आंच पे पकी हुई सब्जी बहुत टेस्टी लगती है और बीच-बीच में हमें इसे ढक्कन खोलकर एक दो बार हिलाकर लेना है ताकि सब्जी हमारी कढ़ाई के नीचे ना लगे। आप देख सकते हो पाँच मिनट बाद हमारी सब्जी अच्छे से पक चुकी है। अब हम इसमें मसाले डाल देते हैं। इसमें हम पाव चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच हम इसमें गरम मसाला डाल देते हैं, एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर डाल देते हैं, आधा चम्मच हम धनिया पाउडर डाल देते हैं, एक चम्मच कांदा लहसुन मसाला डाल देते हैं और मसाले को अच्छे से सब्जी में मिलाते हैं। मसाले हमारे सब्जी में अच्छे से मिल चुके हैं। अब हम इसके ऊपर ढक्कन रख के इसे एक मिनट पकाएंगे ताकि मसाले का कच्चापन चला जाए और मसाले का फ्लेवर सब्जी में अच्छी तरह से उतर जाए। एक मिनट के बाद ढक्कन निकाल लेते हैं। आप देख सकते हो सब्जी हमारी तैयार है। ये सब्जी बहुत ही स्वादिष्ट बनती है इस तरीके से, बिल्कुल शादी में मिलने वाली सब्जी जैसी। आप ये रेसिपी एक बार ज़रूर बना कर देखना इस तरीके से। आपको पसंद आए तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। हम फिर मिलेंगे ऐसी ही एक नई रेसिपी के साथ। Please like and subscribe. Thank you.